नमस्कार किसान भाइयों, राम राम। किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 45 एचपी कैटेगरी के टॉप 5 tractor के डिटेल के बारे में। दोस्तों, कंप्लीट जानकारी आप लोगों को हम इस वीडियो में देंगे। दोस्तों, सभी ट्रैक्टरों के S F C, torque, backup torque, engine CC और पावर इन किलोवाट के बारे में पूरी जानकारी देंगे कि मैक्सिमम पावर किलोवाट में कितनी है tractor की। तो दोस्तों, अगर आप इस वीडियो को लास्ट तक कम्प्लीटली देख लेते हैं तो इन ट्रैक्टरों के बारे में आपके मन में जो भी डाउट हैं वो पूरे क्लियर हो जाएंगे और आपको पता चल जाएगा कि इन पांचों ट्रैक्टरों में कौन सा tractor ज़्यादा पावरफुल है और किसका माइलेज बेहतर रहेगा। तो भाइयों, वीडियो को बगैर स्किप किए एंड तक ज़रूर देखना। तो भाइयों, शुरू कर लेते हैं आज की ये वीडियो। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे eicher के 485 tractor की। दोस्तों, ये जो tractor है 3 सिलेंडर 45 हार्स पावर के साथ में है। और अगर हम बात करें इस tractor के इंजन सीसी की तो 2945 सीसी का इसका इंजन है दोस्तों। और वहीं अगर बात करते हैं इस tractor की S F C की तो दो सौ उनहत्तर ग्राम पर किलोवाट इसकी S F C है दोस्तों। और वहीं अगर किलोवाट में इसकी पावर की बात की जाए तो 28.3 किलोवाट का इसका जो है इंजन है भाइयों। और वहीं अगर टॉर्क और बैकअप टॉर्क की बात की जाए तो इस tractor का जो टॉर्क है एक सौ तिहत्तर एन एम है और बैकअप टॉर्क है इस tractor का सैंतीस परसेंट। दोस्तों, काफ़ी अच्छा बैकअप टॉर्क इस tractor में है, जिससे पावर के मामले में tractor बहुत ही अच्छा है। दोस्तों, वहीं अगर हम बात करें दूसरे नंबर के tractor के बारे में तो दूसरे नंबर पे हम बात करने वाले हैं पावर ट्रैक के यूरो 45 के बारे में। तो दोस्तों, ये जो tractor है सत्ताईस सौ इकसठ सीसी का है और 3 सिलेंडर 45 हार्स पावर के साथ में है। और S F C की अगर बात की जाए तो दो सौ सड़सठ ग्राम पर किलोवाट इसकी S F C है भाइयों। और वहीं अगर इंजन की पावर की बात की जाए तो 29.4 किलोवाट का इसका इंजन है। और टॉर्क की अगर बात की जाए तो एक सौ उन्नासी इसका टॉर्क है और बैकअप टॉर्क ये tractor 27% तक लगा देता है। दोस्तों, इसके बाद में हम बात करते हैं Massey Ferguson 7250 की, जो कि 3 सिलेंडर 46 हार्स पावर के इंजन के साथ में है और सत्ताईस सौ सीसी का इसका इंजन है। और S F C की अगर बात की जाए तो 255 ग्राम पर किलोवाट इसकी S F C है। और वहीं अगर इंजन पावर की बात की जाए तो 30.8 किलोवाट का इसका इंजन है। और टॉर्क की अगर बात की जाए तो 150 एन एम इस tractor का टॉर्क है और आवश्यकता पड़ने पे 70% तक का बैकअप टॉर्क ये tractor लगा सकता है। भाइयों, इसके बाद में हम बात करने वाले हैं swaraj 742 XT tractor की। तो भाइयों, ये जो tractor है 3 सिलेंडर 45 हार्स पावर के साथ में है, इकतीस सौ छत्तीस सीसी का इसका इंजन है। और S F C की अगर बात की जाए तो इसकी S F C है 250 ग्राम पर किलो वाट। और जो इसके इंजन पावर की अगर बात की जाए तो 30.3 किलोवाट का इसका इंजन है भाइयों। और टॉर्क जो है इस tractor का 173 है और आवश्यकता पड़ने पे 20% तक का बैकअप टॉर्क ये tractor लगा देता है। भाइयों, इसके बाद में अगर हम बात करें तो वो tractor है mahindra पचहत्तर डी आई, जो कि चार सिलेंडर पैंतालीस हार्स पर का tractor है भाइयों, और उनतीस सौ उन्नासी सीसी का इसका इंजन है। और अगर हम बात करें इस tractor की S F C की, तो इस tractor की S F C जो है सबसे कम है भाइयों, इसकी S F C है 228 ग्राम पर किलोवाट। और वहीं अगर इंजन की पावर की बात की जाए तो 30.3 किलोवाट का इसका जो इंजन है। और वहीं अगर टार्क की बात की जाए तो एक सौ छाछठ एन एम इस tractor का टार्क है और आवश्यकता पड़ने पे लगभग 10 परसेंट तक का बैकअप टार्क ये tractor लगा सकता है। तो भाइयों चलिए आप लोगों को सरसरी निगाह से एक बार में बता देते हैं कि किस tractor का S F C सबसे ज़्यादा है और किसका कम है इन पांचों ट्रैक्टरों में, और किस tractor की इंजन पावर सबसे ज़्यादा है और किस tractor की कम है। तो दोस्तों शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों अगर बात की जाए फ्यूल कंजप्शन की S F C की, तो भाइयों सबसे कम S F C यहाँ पे आपको mahindra के 575 में देखने को मिलेगी, जो कि 228 ग्राम पर किलोवाट। और उसके बाद में जो है वह swaraj 742 XT, जिसकी S F C है 250। और उसके बाद में है Massey Ferguson 7250, जिसकी S F C है 255। और उसके बाद में है powertrac Euro 45, जिसकी S F C है दो सौ सड़सठ। और उसके बाद में लास्ट में है eicher का अपना चार सौ पचासी, जिसकी S F C है दो सौ उनहत्तर। तो भाइयों यहाँ पे सबसे कम जो डीजल खपत रहेगी हमारे हिसाब से mahindra के 575 की रहेगी, और सबसे ज़्यादा जो खपत रहेगी eicher 485 की रहेगी इस 45 एच पी कैटेगरी के ट्रैक्टरों में। भाइयों इसके बाद में अगर हम बात करें इन tractor के टॉर्क की, कि सबसे ज़्यादा पावरफुल कौन सा tractor इनमें रहेगा इन पांचों ही ट्रैक्टरों में, तो भाइयों सबसे पहले देखा जाए तो यहाँ पे पावर के मामले में eicher का चार सौ पचासी है, क्योंकि इसका जो टार्क है एक सौ तिहत्तर एन एम है और बैकअप टार्क इस tractor का सैंतीस परसेंट है, जो कि बहुत ही ज़्यादा है दोस्तों। तो इस प्रकार यह tractor बहुत ही अच्छी ताकत लगाता है। और दूसरे नंबर पे जो पावर के मामले में वो tractor है वो है powertrac Euro 45 भाइयों। और तीसरे नंबर पे है अपना swaraj 742 XT, और चौथे नंबर पे है mahindra 575 D और लास्ट नंबर पे जो है वो है Massey Ferguson 7250 power के हिसाब से अगर देखा जाए तो। तो भाइयों हमने जो ये आंकड़े आप लोगों को बताए हैं ये हंड्रेड परसेंट प्रमाणित बुधनी रिपोर्ट टेस्ट के आधार पे हैं। और अगर आप किसी भी tractor की डिस्क्रिप्शन प्लेट से इसको अगर आप मैच करेंगे तो हो सकता है थोड़ा बहुत डिफरेंस आपको इसमें देखने को मिले, क्योंकि कंपनी जो रहती हैं थोड़ा बहुत ओवर करके अपना डिस्क्रिप्शन प्लेट पे देती रहती हैं। तो भाइयों वीडियो अगर आप लोगों को कुछ हेल्पफुल लगी हो, अच्छी लगी हो, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी के बटन को ज़रूर दबा देना दोस्तों।